चैनल में आने वाली सभी वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है साहिल यादव और आप देख रहे हैं Reptaronx चैनल। दोस्तों, अगर आप एक स्मार्टफोन यूजर है तो आपके मोबाइल में Android लगी है और आज की इस वीडियो में हम Android के बारे में ढेर सारी बातें करेंगे। तो अगर Android की टोटल इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, कोई भी मोबाइल को चलाने के लिए या कोई भी मोबाइल काम करने के लिए इसमें दो चीज़ें लगी होती है। एक होती है हार्डवेयर और दूसरी होती है software. तो हार्डवेयर किसे कहते हैं? जो आप मोबाइल की जो पार्ट्स जितने देखते हैं, जो पार्ट्स आप बाहर से देख पाते हैं या जो पार्ट्स मोबाइल खोलने के बाद दिख, दिखती है, जो मोबाइल के कोई बड़े पार्ट्स होती है, कोई छोटे पार्ट्स होती है, तो मोबाइल के जितने भी पार्ट्स होती है सभी को हार्डवेयर बोलते हैं। फॉर एग्जांपल, आप मोबाइल की डिस्प्ले, टच, बैटरी, बोर्ड या मोबाइल के अंदर लगी हुई कनेक्टर्स जैसे सिम की connector, memory connector, camera connector, display connector या मोबाइल के अंदर की पार्ट जैसे स्पीकर, वाइब्रेटर और माइक, सभी पार्ट्स, जितने भी पार्ट्स है आपको मालूम हो या ना हो, सभी पार्ट्स को हार्डवेयर बोलते हैं। और मोबाइल काम करने के लिए सिर्फ हार्डवेयर इनफ नहीं होता है, इसमें software भी डालना पड़ता है। क्यों? क्योंकि आप जो भी इंफॉर्मेशन हार्डवेयर को देना चाहते हैं वो आप डायरेक्टली हार्डवेयर को नहीं सेंड कर सकते, क्योंकि आपका दिया हुआ इंफॉर्मेशन हार्डवेयर समझ नहीं पाएगा। इसीलिए मोबाइल में software डाला जाता है। software क्या करती है, यूज़र द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन को हार्डवेयर को सेंड करती है और हार्डवेयर उससे अप, उस इंफॉर्मेशन को समझ के अपने फंक्शन कर पाता है। तो software एक ऐसी चीज़ है जो हार्डवेयर की लैंग्वेज भी समझता है और यूज़र के लैंग्वेज भी समझता है। तो software बेसिकली दो तरह की होती है, एक होती है सिस्टम software और दूसरी होती है एप्लीकेशन software. तो जो हमारे और हार्डवेयर के बीच में जो काम करवाती है उस software को सिस्टम software बोलते हैं, क्योंकि ये सिस्टम को ऑपरेट करती है। हमारे जो डिमांड्स है, जो हमारे जो रिक्वायरमेंट्स है उसे हार्डवेयर को बोलती है और हार्डवेयर उस तरह से फंक्शन करके हमको काम करके देता है। तो इस तरह की software को सिस्टम software बोला जाता है। तो उसी software का एक एग्जांपल है Android. तो जितने भी software आजकल पॉपुलर है उसमें से सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर है वो है Android. और सिर्फ Android एक software नहीं है, इसके अलावा मार्केट में और भी बहुत सारे software अवेलेबल है, जैसे कि iOS, Windows, BlackBerry, Symbian, etc। तो Android किस फ़ोन में लगी होती है? जो एप्पल कंपनी का आईफोन है उसके अलावा लगभग जितने भी फ़ोन्स होती है वो सभी में Android यूज़ होती है। लेकिन कोई कुछ फ़ोन एक्सेप्शनल है, जैसे विंडोज़ पे चलने वाली फ़ोन्स भी मार्केट में अवेलेबल है। वो मोस्टली नोकिया ब्रांड अपना विंडोज़ यूज़ करके फ़ोन लॉन्च करती है, लेकिन ये पॉपुलर उतना नहीं हो पाया, इसीलिए विंडोज़ अब इतना ज़्यादा यूज़ में नहीं है। इसीलिए आजकल जो नोकिया है वो भी Android यूज़ करके फ़ोन लॉन्च करने की सोच रही है। तो दोस्तों, Android एक ऐसी software है जो संसार में सबसे ज़्यादा यूज़ होती है मोबाइल फ़ोन्स के लिए। कोई भी आपका जो स्मार्ट डिवाइसेस है, जैसे कि कैमरा हो गया, मोबाइल हो गया या टैबलेट हो गया या कंप्यूटर हो गया या लैपटॉप हो गया, सभी को चला चलाने के लिए उसमें एक स्मार्ट software डालना पड़ता है। वो software उसको स्मार्ट बनाती है, वो हार्डवेयर इटसेल्फ में स्मार्ट नहीं होती है। तो दोस्तों, बेसिकली मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ कि हार्डवेयर और software क्या है। जैसे मान लीजिए कोई भी इंसान को कोई काम करना हो तो काम करने के लिए वो अपने बॉडी का जो जितने भी पार्ट्स है वो यूज़ करके वो काम करेगा, लेकिन उस काम करने के लिए उसके पास अगर इन्फॉर्मेशन ना हो तो वो काम वो नहीं कर पाएगा। तो इस एग्जांपल में आप क्या समझे, इंसान का जितने भी पार्ट्स है उसको हम हार्डवेयर की तरह सोच सकते हैं, और जो इंसान को काम करने के लिए जो स्मार्टनेस या जो आइडिया चाहिए उसको आप software समझ सकते हैं। तो इसी तरह मोबाइल में भी काम करने के लिए हार्डवेयर और software दो चीज़ें लगी होती है। तो एक इंसान को बेहतर क्या बनाती है, उसकी नॉलेज, उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन है, उसके अंदर जो software है, वो आदमी को, एक इंसान को बेहतर या स्मार्ट बनाती है। इसी तरह मोबाइल, टैबलेट, कंप्यूटर या जितने भी स्मार्ट डिवाइसेस आजकल मार्केट में आ रहे हैं, सभी में एक तरह की software लगी होती है जो उसको स्मार्ट बना बनाती है। तो उसमें से एक software है Android. Android एक ऐसी software है जो जिस डिवाइस में लगती है वो डिवाइस बहुत सारी फंक्शन कर पाता है। इसीलिए आजकल Android से चलने वाला फ़ोन्स सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी Android के बारे में बहुत सारी बातें कर रहा हूँ। तो दोस्तों, आप चैनल को देखते रहिए, या आप इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ साहिल यादव। तो दोस्तों, Android के अब डिटेल बातें करते हैं थोड़ी। जैसे Android बेसिकली क्या है, एक operating software है जिसको ओएस भी बोला जाता है। और मोबाइल को क्या करती है, मोबाइल को जब आप ऑन करती है तो जितने भी हार्डवेयर्स होती है सभी को कनेक्ट करता है या सभी को वेक या ऑन करने का काम करता है, और हार्डवेयर और यूज़र के बीच में कम्युनिकेट करने का और दोनों को इंटरलिंक, एक दूसरे से लिंक करने का काम Android करती है। तो दोस्तों, Android कब बनी, किसने बनाई Android, इसके बारे में भी थोड़ी बातें कर लेते हैं। तो Android Android इंक कह के एक कंपनी है जो 2004 में Android को लॉन्च किया और बाद में इसे गूगल ने 50 मिलियन डॉलर में ख़रीदा था दोस्तों। तो Android जब बना तो ये पहले ही स्मार्टफोन के लिए नहीं बनाया गया था, इसको डिजिटल कैमरा के लिए बनाया गया था। बाद में स्मार्टफोन को जो डेवलपमेंट हुआ, जो जितने जिस रफ्तार से स्मार्टफोन यूज़ होने लगा, तो इसके एप्लीकेशन देखते हुए Android को फिर स्मार्टफोन के लिए भी डेवलप किया गया। एप्पल में काम करने वाले एक इंजीनियर थे एंड्रयू रूबिन।
उन्हीं के नाम से Android बना है। एंडी रूबिन बेसिकली रोबोटिक्स के दीवाने थे और एप्पल में लोगों, उनके कलीग उनको Android के नाम से बुलाते थे, तो उन्हीं के नाम से इस ओएस का नाम Android रखा गया और एंडी रूबिन ओएस के को क्रिएटर है। उसके बाद अब जानते हैं गूगल ने Android को कब लॉन्च किया। गूगल ने एंडी रूबिन से Android इंक से Android को ख़रीदने के बाद नवंबर 5 2007 में Android लॉन्च किया और ये एक लिनक्स बेस्ड ओएस है दोस्तों। Android सबसे पहले एच टी सी ड्रीम में यूज किया गया था। मोबाइल 2008 में रिलीज़ की गई और आज करोड़ों मोबाइल में Android ओएस बहुत ही पॉपुलर है। और दोस्तों इसके साथ नासा की एक रोबोट में भी Android का एक जिंजर ब्रेड वर्जन यूज़ किया गया है। तो दोस्तों ये थी कुछ अननोन फैक्ट्स जो आपको मालूम नहीं थी। अब Android के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन लेते हैं दोस्तों। जैसे ये एक ओपन सो, सोर्स software है जिसे यूज़र, प्रोग्रामर या कोई भी कंपनी इसे यूज़ अपने मुताबिक मॉडिफाई करके यूज़ कर सकता है। इसीलिए जितने भी मोबाइल्स में Android होती है सभी में सिमिलर्स नहीं दिखती है, क्योंकि सभी में अप, कंपनियां अपने अलग-अलग तरह, तरह की लॉन्चर लगा के इसको मार्केट में लॉन्च करती है या रिलीज़ करती है। तो दोस्तों Android एक, एकदम ओपन है, फ्री टू यूज़ है, जिसको कंपनी अपने हिसाब से मॉडिफाई करके उसमें अपना ब्रांड कुछ ऐड करके रिलीज़ करती है। जैसे आप सैमसंग का मोबाइल लेंगे तो उसमें आपका इंटरफेस अलग दिखेगा, रेडमी का लेंगे तो उसमें अलग दिखेगा, और जो जेन्युइन जो प्योर Android से चलने वाला जो software जो मोबाइल्स होती है उसमें Android का लुक कुछ अलग ही होता है। तो Android का सबसे मेन या महत्वपूर्ण फीचर्स है गूगल प्ले स्टोर। दोस्तों गूगल प्ले स्टोर से आप क्या कर सकते हैं, आपको जितना भी ऐप ज़रूरी होता है वो सभी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और ये ऐप में, ए स्टोर में लगभग 2.8 मिलियन ऐप अवेलेबल है और ज़्यादातर ऐप आपको फ्री ही मिलेगी। Android रिलीज़ करने के बाद जैसे वो Android जो फर्स्ट में रिलीज़ हुआ था उसका नाम Android 1.0 था, उसके बाद उसको मॉडिफाई करके 1.1 बनाया गया और इसके बाद जितने भी वर्सन नई निकाली गई उसका नाम स्वीट ट्रीट के नाम से रखा गया, जैसे कि Jelly Bean, ice cream sandwich, honeycomb जैसे नाम दिया गया। तो चलिए जान लेते हैं Android का क्या-क्या वर्सन्स है और इसका नाम कैसे वर्सन्स का नाम कैसे दिया गया है। तो Android का सभी वर्सन का नाम अल्फ़ाबेटिकल लेटर के अनुसार ही दिया गया है दोस्तों। जैसे Android एस्ट्रो 1.0 का जो नाम था उसको Android एस्ट्रो बोलते थे। उसके बाद 1.1 लॉन्च हुआ जिसको बेंडर बोलते हैं। उसके बाद 1.5 Android 1.5 को कप केक भी बोला जाता है। उस, उसके बाद Android do not जो 1.6 वर्सन था। उसके बाद Android इक्लेयर जो 2.0 वर्सन था। उसके बाद Android 2.2 और उसके बाद के वर्सन को फोरेओ बोला गया। उसके बाद 2.3 और उसके बाद के वर्सन को जिंजर ब्रेड बोला गया। उसके बाद 3.0 जिसको Android हनीकम भी बोला जाता है। उसके बाद 4.0 जिसको आइसक्रीम सैंडविच बोला जाता है। और उसके बाद जेलीबियन जो 4.4 से ऊपर का वर्सन है। उसके बाद किटकैट जो 4.4 वर्सन है। उसके बाद लॉलीपॉप जो 5.0 और 5.1 और उससे आगे की वर्सन को लॉलीपॉप बोला जाता है। और उसके बाद है मार्शमेलो जो अभी रनिंग है, जो अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉपुलर चल रही है, उसका नाम है Android मार्शमेलो जो 6.0 या उससे ऊपर का वर्सन है। और उसके बाद अभी नूगट लॉन्च हुआ है जो Android का सेवेंथ वर्सन है। और उसके बाद मार्केट में अभी Android ओ जो Android 8 है, Android उसका नाम Android ओ रखा गया है। ओ का मतलब अभी पता नहीं चला है, लेकिन ओ से पहले का जितने भी ये नाम था वो सभी एक स्वीट के नाम पे रखा गया था, तो वो भी कोई ना कोई स्वीट हो सकता है। तो इस तरह से Android का डिफरेंट वर्सन को अल्फ़ाबेटिकली ए से लेके अभी तक ओ तक पहुंचा है। उसके बाद जो Android लॉन्च होगा उसका नाम android p होगा, क्योंकि Android का सभी वर्सन का नाम अल्फ़ाबेटिकली ही चल रहा है। तो ये था कुछ Android का वर्सन्स का नाम। तो चलिए देख लेते हैं Android का कुछ पिक्चर्स, जैसे इसका लोगो या ग्राफिक कैसी थी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कप केक, इक्लेयर और डिफरेंट Android वर्सन्स का कुछ ग्राफिक मैंने यहाँ पे रख डाला हुआ है। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में पता चल ही गया होगा कि Android का कितने वर्सन से अवेलेबल है, Android क्या है, कब लॉन्च हुई और किसने इसे बनाया और ये बेसिकली कितनी पॉपुलर है और आगे जाके इसका बहुत ही ब्राइट फ्यूचर है दोस्तों। तो आप भी Android का अपडेट अपडेट करके आप इसके नए फीचर्स का लाभ उठा सकते हैं। और Android को कैसे अप, अपडेट किया जाता है, Android प्रॉब्लम होने पर क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है मोबाइल में, इसके बारे में मैं वीडियो बहुत ही जल्दी बनाने वाला हूं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को ग्रो करने के लिए हेल्प करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस पर जितने भी वीडियो है सभी वीडियो को देखिए। आज के लिए इतना ही, बाय बाय दोस्तों, see you in next time, thank you.